हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी को आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। साथियों, आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के बायोलॉजी का सब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं। और दोस्तों, इसमें हम लोग क्वेश्चन बैंक में जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो करेंगे और एनसीईआरटी का जितना भी क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट वो सभी प्रश्न आपको करवाएंगे। और हंड्रेड परसेंट है आपके परीक्षा में, इससे बाहर पूछा ही नहीं जाएगा। सिर्फ आपको जितना भी प्रश्न देंगे आपको याद कर लेना है। और इसका पीडीएफ जो है ना, हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे, एक भी रुपया चार्ज नहीं लगेगा, फ्री में इसका पीडीएफ देंगे, ठीक है ना। और इस चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है, Nkk Official three M channel को अभी तक जो भी स्टूडेंट सब्सक्राइब नहीं किए हैं डियर, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न क्या कह रहा है, देखिए पहला प्रश्न आपका क्या है और आपको याद कर लेना है। तो देखिए पहला प्रश्न क्या कह रहा है, प्रतिबंधन एंजाइम क्या होता है। आपको याद रखना है प्रतिबंधन एंजाइम क्या है और इन्हीं किन्हीं किन्हीं दो के नाम आपको बतलाना है। तो आंसर में आपको लिखना है क्या और याद रखना है क्या। देखिए प्रतिबंधन एंजाइम, जिसे प्रतिबंध एंडोन्यूक्लियेज के रूप में भी जाना जाता है, यानी प्रतिबंधन जो एंजाइम है ना, इसे प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियेज के रूप में भी जानते हैं, ठीक है ना। यह एक एंजाइम है, यह क्या है, एक प्रकार का एंजाइम है जो डीएनए को विशिष्ट मान्यता स्थलों पर काटती है। जो डीएनए की यानी डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड होता है ना, इसके विशिष्ट मान्यता स्थलों पर काटता है, जिन्हें प्रतिबंधन स्थल कहा जाता है, जिन्हें प्रतिबंधन स्थल कहा जाता है, ठीक है। प्रतिबंध यानी जो प्रतिबंधन एंजाइम है ना, प्रतिबंध एंजाइम, ये मुख्य रूप से बैक्टीरिया और आर्किया में पाए जाते हैं और हमलावर वायरस के खिलाफ रक्षा तंत्र के रूप में कार्य करते हैं। और इसके दो इसके दो उदाहरण आपको पूछा गया है, तो उसका दो उदाहरण आप देख लीजिए। पहला उदाहरण आपका है इको आर आई, ठीक है ना, इको आर आई, दूसरा B M M H I और तीसरा हम आपको दे दिए हैं हिंड थ्री। तो इन तीनों को आपको याद रखना है, ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है, तो तीनों को आपको याद रखना है और प्रश्न को आपको अच्छे तरीके से याद कर लेना है, परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। देखिए दूसरा प्रश्न आपका क्या कह रहा है, पीड़क प्रतिरोधी पौधा क्या होता है। पीड़क प्रतिरोधी पौधा क्या होता है, आंसर देखिए डियर क्या लिखना है आपको, पीड़क प्रतिरोधी पौधे ऐसे पौधे होते हैं जिनमें जैव प्रौद्योगिकी तकनीक का उपयोग करके किसी दूसरे पौधे का जीन शामिल किया जाता है, ठीक है ना। इन पौधे में रोगजनकों से बचाव के लिए दो तरह की प्रतिरोधी क्षमता होती है। बस आपको इतना याद रखना है, दो प्रतिरोधी क्षमता को नाम लिख देना है, बस हो गया। पूर्व निर्मित संरचना और रसायन एंड प्रतिरक्षा प्रणाली की संक्रमण प्रेरित प्रतिक्रियाएं, इन दोनों को लिखना है और दो नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तीसरा प्रश्न देखिए क्या है, और देखिए डियर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप सभी अवश्य ही लाइक कर दीजिएगा, ठीक है ना, अवश्य ही लाइक कर दीजिएगा। तीसरा प्रश्न देखिए क्या है, कलिका तथा पत्र पराकालिका को कलिका तथा पत्र प्रकालिका को उपयुक्त उदाहरण सहित परिभाषित करें। यानी कलिका तथा पत्र प्रकालिका किसे कहते हैं और उदाहरण भी आपको बतलाना है। तो आंसर में देखिए आपको लिखना है क्या, कलिका एक पौधे पौधे के तने पर एक छोटा पार्श्व या टर्मिनल उभार है जो फूल, पत्ती या अंकुर में विकसित हो, हो सकता है। कलिका का उदाहरण आपको लिखना है, सूरजमुखी हुआ, आलू हुआ, क्वीन हुआ आदि है। ठीक है, ये आपका कलिका हो गया। अब देखिए अगला पत्र प्रकालिका क्या होता है। पत्र प्रकालिका में आपको लिखना है क्या, देखिए पत्र प्रकालिका एक संघनित सहायक कली या वनस्पति है। ठीक है ना, पत्र प्रकालिका में कायिक कायिका या पुष्प कलिका जब भोजन संग्रह करती है तो वह फूल तो वह फूल जाती है। उसके पश्चात उसके बाद वह एक नए पौधे में परिवर्तित हो जाती है और कायिक जनन में सहयोग का कार्य करती है। बस इतना ही लिखना है, आपको नंबर मिल जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, चार नंबर प्रश्न क्या है, खाद्य श्रृंखला से आप क्या समझते हैं, बहुत बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। आंसर में लिखना है आपको, खाद्य श्रृंखला एक रैखिक अनुक्रम है जिसमें पोषक तत्व और ऊर्जा एक जीव से दूसरे जीव में स्थानांतरित होती है। यह तब होता है जब एक जीव दूसरे जीव को खा जाता है। खाद्य श्रृंखला उत्पादक जीव से शुरू होती है और श्रृंखला और श्रृंखला का अनुसरण करती है और अपघटक जीव के साथ समाप्त हो जाते हैं। बस इतना ही लिख देना है, ठीक है ना। एक बार याद कर कर देखिएगा, आपको जरूर याद हो जाएगा, ठीक है ना। पाँच नंबर प्रश्न देखिए क्या है, पाँच नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, सहप्रभाविता तथा अपूर्ण प्रभाविता को परिभाषित करें। वीवीआई प्रश्न बनता है, परीक्षा में पूछा जाता है बार बार। देखिए सहप्रभाविता क्या होता है, यानी सहप्रभाविता यानी कोडोमिनेंस, यानी इसको इंग्लिश में पढ़ा जाता है। सहप्रभाविता तब होती है, यानी किसी सहप्रभाविता तब होती है जब किसी जीव में एलील के जोड़े का संबंध प्रभावी और अप्रभावी जैसा न हो, बल्कि दोनों का प्रभाव एफ वन संकरण में, एफ वन संकरणों, संकरण में, संकरणों पर एक साथ पड़ता हो, यानी एफ वन संकरण में एक साथ पड़ता हो, इस प्रकार के एलील को सहप्रभावी एलील कहा जाता है। बस इतना आपको लिखना है। और अपूर्ण प्रभाविता में बस इतना लिखना है, अपूर्ण प्रभाविता एक ऐसी घटना है जिसमें विपरीत लक्षणों का एक युग्म होता है, जिसमें एक लक्षण दूसरे, दूसरे पर अपूर्ण रूप से प्रभा-, प्रभावी होता है, इस घटना को अपूर्ण प्रभाविता कहा जाता है। बस डियर आपको इतना लिख देना है। इस पांचों प्रश्न को आपको याद कर लेना है। मात्र छोटा पांच पांच प्रश्न आपको दे रहे हैं और आपको साथ ही साथ अभी से याद करते चलना है और पूरा आपको प्रीवियस ईयर का जितना भी प्रश्न है पूछा वो सभी करवा देंगे और एनसीईआरटी का उससे बाहर आपके परीक्षा में पूछा ही नहीं जाएगा। तो इसका पीडीएफ हम आपको बतला देते हैं कहाँ पर मिलेगा। देखिए व्हाट्सअप, अम, पहले व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर दे देते हैं, double nine three nine seven three five four four two, ये व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर है। इसमें मैसेज कीजिएगा, आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे, या फिर इस व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे और इसका पीडीएफ यहाँ पर भी दे देंगे व्हाट्सएप ग्रुप पर एंड टेलीग्राम पर भी देंगे, ठीक है ना। टेलीग्राम ग्रुप पर भी दे देंगे। टेलीग्राम ग्रुप का नाम क्या है, जो इस चैनल का नाम है Nkk Official, official three M. इन व्हाट्सएप पर भी डाल देंगे और टेलीग्राम ग्रुप पर, दोनों को जाकर फॉलो कर लीजिए जल्दी से। वहां पर इसका पीडीएफ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दे दिया जाता है, ठीक है ना। और ऑब्जेक्टिव का, उसमें ऑब्जेक्टिव का सिर्फ चार्ज लेते हैं, मात्र वन सब्जेक्ट का पचास रुपया लेना हो तो ऑब्जेक्टिव का ले सकते हैं, परीक्षा में टकराने की डियर गारंटी रहेगा। और वो भी सभी सब्जेक्ट का लेते हैं ना तो डेढ़ सौ रुपया में देते हैं, सब्जेक्टिव का बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट देते हैं, ठीक है ना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, ठीक है, तो दोस्तों को जरूर शेयर करते रहिएगा।